हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो सामने ये जो आप फूल देख रहे हैं ये कृष्ण कमल या राखी बेल का फूल है। इसके केयर का वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाला था, तो उस पर मुझे कई सारे सवाल आ रहे थे इसको लेके, इस प्लांट को लेके। तो मैंने सोचा कि फिर से मैं एक वीडियो बना के आपके सवालों का जवाब दे के आपके कुछ डाउट्स क्लियर कर दूँ। प्लांट को लगाना काफ़ी शुभ माना जाता है और इसके फूल भी साथ में बहुत ही खूबसूरत होते हैं, तो काफ़ी लोग इसे लगाना चाहते हैं और लगाने के बाद भी कुछ लोगों के फूल इसमें नहीं आते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये प्लांट जो है ये बहुत ही हैवी फीडर होता है, तो इसे फ्लावरिंग के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र चाहिए होता है। उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो डाला है कि मैं कौन सा फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में यूज़ करती हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो पहला सवाल था कि इसमें फ्लावरिंग कब होती है। कुछ लोगों ने प्लांट्स लाया हुआ है लेकिन उनके प्लांट्स में फ्लावरिंग नहीं हो रही है। तो इस प्लांट में फ्लावरिंग पूरे साल होती है, सिर्फ विंटर्स के दो तीन महीने इसमें डॉर्मेंसी पीरियड होती है इसकी। जब आपके यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तब इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। तो हमारे यहाँ दिसंबर जनवरी में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। तो देखिए अभी फूलों का साइज़ भी छोटा हो गया है और अब कोई भी नई कलियाँ इसमें नहीं बन रही हैं। तो विंटर्स छोड़ के बाकी पूरे साल ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है अगर आप इसे अच्छे से फर्टिलाइज़र दे रहे हो। तो फर्टिलाइज़र वाला वीडियो भी आप देख लीजिएगा। तो अभी कुछ दिन पहले इस वीडियो पे जो दूसरा सवाल आया था वो ये था कि उनके पत्ते पीले होके गिर रहे हैं। तो देखिए अभी इनका डॉर्मेंसी पीरियड है, तो विंटर्स में ये अपने पुराने जो पत्ते हैं वो पीले करके गिराते हैं। तो अभी इनका देखिए मेरे भी प्लांट्स में आप देख सकते हैं काफ़ी सारे पत्ते पीले होके गिर रहे हैं, तो ये बिल्कुल ही नॉर्मल है विंटर्स में। तो अभी ये अपने सारे पत्ते गिराएंगे पीले होके जो भी पुराने पत्ते हैं, और फिर फरवरी और मार्च में इस पर फिर से नई ग्रोथ शुरू हो जाएगी, फिर से ये नए पत्ते निकालने शुरू कर देंगे। और तीसरा सवाल ये था कि जब इसमें न्यू ग्रोथ आती है, न्यू ब्रांचेस आती हैं ऊपर से, तो क्या हमें उन्हें पिंच करना है? जैसे हम काफ़ी सारे प्लांट्स को अपने ऊपर से हल्के से पिंच करते हैं जब उसमें न्यू ब्रांच आती है ताकि वो प्लांट और बुशी हो, तो वैसे हमें इसमें क्या करना होता है? तो ये जो प्लांट है ये एक बेल की तरह बढ़ता है, जो ऊपर की तरफ आप इसे बेल की तरह इसे सपोर्ट देकर बढ़ा सकते हैं। ये कभी भी प्लांट का रूप नहीं लेता है, ट्री का रूप नहीं बनेगा, इसलिए इसकी पिंचिंग हमें नहीं करनी है। इन्हें हमें एक बेल की तरह ऊपर चढ़ाना है। और अभी आपको इसमें कोई भी नई ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। इसके अभी पत्ते भी जो है वो गिरने लगेंगे और कोई भी नई शूट्स अब नहीं आएंगी इसमें, जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाएगी। और अगर पत्ते भी गिर रहे हैं तो वो बिल्कुल नॉर्मल है। और देखिए बीच में मेरा ये ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट है, तो उसको देख के कंफ्यूज मत होइएगा कि उसकी लीव्स अभी ग्रीन है। तो आपने देखा होगा मेरे पुराने वीडियोस में मेरे प्लांट काफ़ी बुशी थे, काफ़ी ग्रीन लीव्स थी, बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग भी हो रही थी, लेकिन अब इन्होंने कोई भी नई कली भी नहीं बन रही है इसमें और कोई भी न्यू ग्रोथ भी नहीं है प्लांट में।
तो इसमें अभी फर्टिलाइज़र भी हम कोई नहीं देंगे क्योंकि डॉर्मेंसी पीरियड में प्लांट्स को फर्टिलाइज़र देने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो जैसे ही फेब्रवरी आएगी तो हम दोबारा से इनमें फर्टिलाइज़र देंगे और हमारा प्लांट न्यू ग्रोथ लेगा। तो अभी के लिए हमें इन्हें दो महीने पूरी तरह से रेस्ट करने देना है। और अभी पानी भी आप बिल्कुल चेक करके दीजिएगा, मिट्टी को बिल्कुल भी सौगी नहीं रखनी है, आपको मिट्टी चेक कर लीजिएगा। अगर आपको सूखी लगे तब आप इसमें पानी दें ज़रूरत के हिसाब से। विंटर्स में ऐसे भी हम सारे प्लांट्स में कम ही पानी देते हैं क्योंकि एक हर दिन पानी देने की ज़रूरत भी नहीं होती है। और एक सवाल था कि इन्हें हमें रखना कहाँ पे है, इन्हें हमें शेड में रखना है, सेमी शेड में रखना है या धूप में रखना है। तो देखिए, किसी भी फ्लावरिंग प्लांट को फ्लावर प्रोड्यूस करने के लिए धूप की ज़रूरत होती है, तो इसे हमें कम से कम मिनिमम चार घंटे की धूप ज़रूर देनी है। अगर इनमें चार घंटे की धूप लगेगी तो ये अच्छी फ्लावरिंग करेंगे, अगर उससे ज़्यादा भी धूप लगती है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शेड में ये प्लांट फ्लावरिंग नहीं करेंगे। तो I hope मैंने सबके सवालों का जवाब इस वीडियो के थ्रू भी क्लियरली दे दिया है। तो अगर आपको और कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।